ठीक है चलो वीडियो पोज करो सॉल्व करने की कोशिस करो हाइड्रोजन एटम ग्राउंड स्टेट में है और 10.2 यहां लिटिल बिट मिस्टेक है यह जो एनर्जी है यहां से यह 10.2 होगा तो इसको सही कर देना 10.2 इलेक्टान बोल्ट कहता हाइड्रोजन एटम ग्राउंड स्टेट में 10.2 इलेक्टान की एनर्जी या फोटान अब्जार्ब किया आर्बिटल एंगूलर मोमेंटम कितना इंक्रीज हुआ होगा हो हमें calculate करना तो आर्बिटल एंगूलर मोमेंटम क्या होता आर्बिटल एंगूलर मोमेंटम होता एन एच अपांड टू पाई अगर ग 10.2 अब इलेक्टान कहा था ग्राउंड इस्टेट्मेंट अब 10.2 इलेक्टान का एनर्जी या फोटान अब्जार करके कहा जाए गया तो यहां से हम सब पढ़ चुके हैं कि यहां एन इस इकोल टू होता है और यहां पर एनर्जी होती है है यहां से फर्स इक्साइट इस टेट में गया होगा 10.2 यही जो डिफरेंस है डेल्टा ही वह है 10.2 इलेक्टान बोल्ट तो जब फोटान पढ़ा होगा तो वह जो ग्राउंड इस्टेट में जो इलेक्टान था वो जम कर गया होगा टू वाले आर्बिट में तो टू वाले आर्बिट में बच्चों जम कर गया तो यह जो एनर्जी डिफरेंस है 10.2 आ गया तो अब इसका मतले भी हुआ है यह पता चल गया कि कहां गया है तो हमें जब पता चल गया तो फाइनल एंगुलर मोमेंटम इस कॉल टू एच अपा अपाल ने तो फाइनली जो है इनक्रीज इन्गुलर मोमेंटम फाइनल में से इनिशियल गटा दो तो एच अपाण 2पाई और माइनस एच अपांड 2पाई तो यह गटा दोगे तो एच अपांड 2पाई अभी यह कैल्कुलेट कर लेना 10 की पावर माइनस 34 आर्डर के आता है तो एच अपांड 2पाई की वेल्व माइनस 34 इन्टेस्टिंग बात है कि सारे 34 के आर्डर में ही है तो तुम्हें कैल्कुलेट करना ही पड़ेगा तो तुम कैल्कुलेट कर लेना यह डिफिकल्ट काम बागी तो मैं तुम्हें समझाई दिया ठीक है